T.M.U. COVID-19 Hospital में दिनांग 22 सितंबर 2020 को कोतवाली संभन निवासी 103 वर्षिय पवन कुमार मिश्रा को बुखार एवं सास की समस्चाओं के साथ आक्सीजन सपोर्ट पर भरती कराय गया था R.T.P.C.I. से जांश करने पर उनमें कोरोना संक्रमन की पुष्टी हुई मरीच की गंबीर हालत को देखते हुए तुरंत I.C.U. में शिफ्ट किया गया तब उनका S.P.O. 2 लेवल 86 और हीमोग्लोबिन 6.4 था प्लेटलेट्स भी काफी कम थी तथा मरीच को दो यूनिट बलट के और प्लेटलेट्स के जंबो पैक भी चड़ाए गये थे T.M.U. हॉस्पिटल के डॉक्टर एवम नर्सिंग स्टाफ की निगरानी में भैतर उपचार, देखरेक और दवाईयों के परिणाम सरूप मरीच को 1 अक्टूबर को HDU वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया था मरीच की तबेद में तेजी से सुधार हो रहा था तथा मरीच की ऑक्सीजन लेवल 98% पर इस्तिर थी और 3 अक्टूबर को ऑक्सीजन सपोर्ट भी बंद कर दिया गया था उत्तर प्रदेश सरकार के दिशा निदेशों के अनुसार T.M.U. कोविड हॉस्पिताल में आज मरीच को छुट्टी दे दी गई है T.M.U. निवर्स्टी के मानिय कुलादी पती शिरी सुरेश जैन तथा ग्रूप वाइस चेर्मेन शिरी मनीश जैन ने T.M.U. हॉस्पिटल में दिनराज सेवा भाव से सेवाय देने वाले सभी डॉक्टर्स, नर्सिंग स्टाफ, पैरामेडिकल स्टाफ एव अन्य सहायक स्टाफ को बधाई रिये जिनके अथक प्रयासों से बहतर उपचार के कारण आज 103 वर्ष ये मरीश पवन कुमार मिश्रा कोरोना को मात दे कर ततस्वस्थ होकर अपने घर वापस गए T.M.U. हॉस्पिटल परशासन ने हॉस्टलों को सलाम करते हुए अस्पताल से विदा किया क्या कहना चाहेंगे हमारे स्टाप और डाक्टर्स के बारे है और कराम सब्सक्राइब करना हुए आपका सब्सक्राइब कोई कोई दिक्कत नहीं है डाक्टर टाइम से आते थे देखने सब कुछ सफाई गर्मी हर्चीज ब्रेम प्था सब्सक्राइब करें चाहेंगे अच्छा नोक्तोर भी नर्स में पर में अद्रस विजिया हुए अच्छा यूदर बार पुसंता है बहुत खुशी है ठीक बबाब आप एक तम ऐसी तो रही है जी अब अब शभी को इसी पिकार साब भीजे जी एक तम बस आपका अशिरवाद चाहिए ऐसे ही सब बहें बतापका अतिरवाद अशी रहे बाबा